दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए bihar के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप bihar के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
खबर bihar में निर्माण सामग्री के बड़े दाम और महंगे होंगे मकान, जाने सीमेंट, गिट्टी, बालू व ईंट की कीमत। जी हाँ, bihar में भवन निर्माण सामग्रियों की कीमत फिर से बढ़ गई है। सीमेंट, स्टोन चिप और लोहे के साथ ही ईंट की कीमत भी बढ़ गई है। इससे मकानों की लागत में 10 प्रतिशत तक की वृद्धि का अनुमान है। आपको बता दें कि पहले सीमेंट तीन सौ साठ रुपये प्रति बोरा मिलते थे, अब तीन सौ अस्सी रुपये हो गया है। वहीं सड़सठ बासठ रुपये प्रति किलो थी, अब सत्तर रुपये प्रति किलो हो गया है। वहीं स्टोन चिप्स आठ हजार से साढ़े आठ हजार रुपये प्रति सौ सी एफ टी हो गई है। ईंट की बात करें तो साढ़े चौदह हजार से पंद्रह हजार रुपये प्रति पंद्रह सौ ईंटें हो गई है। वहीं बालू के रेट में कोई वृद्धि नहीं की गई है। बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, सरकार किसी कर्मचारी अधिकारी को लंबे समय तक निलंबित नहीं रख सकती है। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने सरकारी कर्मचारी और अधिकारियों को निलंबन को लेकर बड़ा फैसला दिया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि किसी अधिकारी या कर्मचारी को लंबे समय तक निलंबित नहीं रखा जा सकता है। हाईकोर्ट ने सर्वोच्च न्यायालय के एक फैसले का हवाला देते हुए कहा कि अगर निलंबन कर्मियों के खिलाफ लंबे समय तक जाँच चली रही तो उसे निलंबन मुक्त करना होगा। खबर, bihar में 7 फरवरी से स्कूल खोलने की तैयारी, फिर से गुलजार होंगे कैंपस। जी हां, bihar में कोरोना की तीसरी लहर कमजोर पड़ती दिख रही है, जिसे देखते हुए सुबह में 7 फरवरी से स्कूल और कॉलेज खोले जा सकते हैं। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने राज्य सरकार को अवगत करा दिया है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि आपदा प्रबंधन समूह जोखिम का आकलन करने के बाद अंतिम फैसला लेगा। उन्होंने बताया कि राज्य में कोरोना संक्रमण की स्थिति अभी नियंत्रण में है, जिसे देखते हुए हम स्कूल खोलने के पक्ष में हैं, क्योंकि स्कूल के बंद होने के कारण बच्चों की पढ़ाई को बहुत नुकसान हो चुका है। आपको बता दें कि देश भर में कोविड नाइन्टीन मामलों में राहत को देखते हुए कई राज्यों में स्कूल फिर से खोले जा रहे हैं। वहीं कई राज्य अभी भी स्कूल कॉलेज खोलने के पक्ष में नहीं है। अगली बड़ी खबर, bihar में जारी है शीतलहर, 3 फरवरी को पटना सहित कई जिलों में बारिश के आसार। जी हां, bihar सर्द पछुआ हवा की रफ्तार में हुई कमी और धूप निकलने से ठंड से कुछ राहत मिली है। मौसम में हुए बदलाव से राज्य के न्यूनतम व अधिकतम पारा में कुछ इजाफा हुआ है। वहीं पूर्वानुमान के अनुसार 2 फरवरी तक सूबे में मौसम शुष्क रहेगा। न्यूनतम पारा में बढ़ोतरी होगी और हवा की रफ्तार में कमी होने की संभावना है। एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ के दस्तक देने की संभावनाओं को देखते हुए मौसम विभाग ने 3 फरवरी को पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, बक्सर, आरा, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण, सिवान व गोपालगंज के अलग अलग स्थानों पर हल्की बारिश व मेघ गर्जन और बिजली चमकने को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर, एक साल बाद बिहार में बनी दूसरी रेलवे सुरंग 903 फीट है लंबाई। जी हाँ, एक साल बाद बिहार को दूसरा रेलवे टनल मिल गया है। मुंगेर ज़िले में रतनपुर जमालपुर के बीच नई रेल सुरंग का काम पूरा होने के बाद 29 जनवरी से ट्रेनों का परिचालन शुरू हो गया है। दो साल में बने इस सुरंग पर कुल 45 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। नई सुरंग का निर्माण अक्टूबर 2019 से शुरू हुआ था। इस रोड से 24 घंटे में करीब 100 ट्रेनें गुजरती है और डबल टनल की वजह से ट्रेनों को इसे पार करने के लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य की पहली सुरंग भी जमालपुर में है, जिसका निर्माण अठारह सौ इकसठ में ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी ने कराया था। बड़ी खबर, एयरपोर्ट की तरह होंगे बिहार के रेलवे स्टेशन। पटना, गया और मुजफ्फरपुर सहित उनहत्तर जंक्शन का होगा विकास। शॉपिंग मॉल से लेकर वेटिंग रूम तक होंगे वीआईपी। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर के बीच पटना जंक्शन समेत पूर्व मध्य रेलवे के उनहत्तर रेलवे स्टेशनों को एयरपोर्ट स्टैंडर्ड के अनुरूप डेवलप करने की तैयारी शुरू हो गई है। योजना के अनुसार डेवलपमेंट का काम 2023 तक पूरा करने का लक्ष्य है। रेलवे स्टेशनों को डेवलप करने की सारी कवायद 2003 में ही सेमी हाई स्पीड और प्राइवेट ट्रेनों के परिचालन को लेकर चल रही है। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन को डेवलप किया गया है। पूर्व मध्य रेल में गया में डेवलपमेंट का काम चल रहा है। वहीं पटना जंक्शन पर एग्जीक्यूटिव लॉन्ज का काम चल रहा है। साथ ही वेटिंग रूम और डॉर्मेट्री का नए सिरे से डेवलप किया गया है। अगली बड़ी खबर, महिला टीकाकरण में बिहार देश में पाँचवें स्थान पर, किशोरों के वैक्सीनेशन में दूसरे नंबर पर। जी हाँ, कोरोना वैक्सीनेशन में बिहार की महिलाओं ने बड़ी उपलब्धि हासिल की है। राज्य में महिलाओं ने टीकाकरण में पुरुषों को पीछे छोड़ दिया है। उत्तर भारत में ये उपलब्धि हासिल करने वाला बिहार पहला राज्य बन गया है। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बिहार से पहले देश के चार राज्यों ने सर्वाधिक तेज़ी से महिलाओं का टीकाकरण किया। इन राज्यों में पहले पायदान पर केरल है, दूसरे में आंध्र प्रदेश, तीसरे में पुडुचेरी और चौथे में तमिलनाडु शामिल है। वहीं पाँचवें स्थान पर बिहार का स्थान है। साथ ही कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत 15 से 18 वर्ष के किशोरों के टीकाकरण में बिहार देश में दूसरे स्थान पर है। बड़ी खबर, बिहार के छात्रों के लिए खुशखबरी। मार्च में बिहार के इस विभाग में होगी बम्पर बहाली, गृह विभाग ने दे दी है मंजूरी। जी हाँ, बिहार में बहुत जल्द नौ निदेशक, दस उप निदेशक, उनतीस सहायक निदेशक, अंठावन वरीय वैज्ञानिक सहायक, दस उच्च वर्गीय लिपिक, बीस निम्न वर्गीय लिपिक, अठारह चालक, उन्नीस प्रयोगशाला वाहक और इकतीस विसरा या कार्यालय परिचारी के पद पर बहाली होने वाली है। इसको लेकर सरकार की ओर से जल्द विज्ञापन निकाले जाएँगे। दो सौ अठारह पद सृजित किए गए हैं। इन पदों की स्वीकृति गृह विभाग के स्तर से मिल गई है।
बड़ी खबर, bihar में एक से दो माह में देखने लगेगा शराबबंदी कानून में बदलाव, मंत्री ने खुद दी है जानकारी। जी हाँ, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन मंत्री सुनील कुमार ने भी स्पष्ट कर दिया है कि शराबबंदी कानून में संशोधन पर काम चल रहा है, इसे कैसे और बेहतर बनाया जाए इस पर भी मंथन हो रहा है। फिलहाल नए प्रस्ताव को कानूनी रूप दिया जा रहा है, महीने दो महीने में इसके परिणाम सामने आएंगे। सोमवार को सचिवालय स्थित सभागार में प्रेस वार्ता के दौरान मंत्री ने कहा कि कोई भी कानून पत्थर की लकीर नहीं होता है, आवश्यक सुधार होते रहते हैं। स्पिरिट पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाए जाने को लेकर पूछे गए सवाल पर मंत्री ने कहा कि अभी सभी बिंदुओं पर विचार चल रहा है।
अगली खबर, लालू की बढ़ सकती है मुश्किलें, 15 फरवरी को आएगा चारा घोटाला का सबसे बड़े मामले का फैसला, लालू समेत 102 आरोपियों को हाजिर होने का आदेश। जी हां, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ सकती है। चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले आरसीए चार सौ चौहत्तर ए नाइन्टी सिक्स में 15 फरवरी को फैसला आएगा। शनिवार को सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत ने मामले के अंतिम आरोपी की ओर से बहस पूरी होने के बाद फैसले की तारीख निर्धारित की है। 15 फरवरी को लालू प्रसाद समेत 102 आरोपियों की व्यक्तिगत रूप से अदालत में उपस्थित होने का निर्देश दिया गया है। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी मामले में लालू प्रसाद समेत 102 लोग ट्रायल फेस कर रहे हैं। हालांकि आरोपियों की ओर से बहस पूरी होने के बाद भी 2-3 आरोपियों की मौत भी हो चुकी है, लेकिन आरोपियों की ओर से मृत्यु प्रमाण पत्र नहीं दिए जाने के कारण इसका नाम नहीं काटा गया है। अगली बड़ी खबर, bihar में यदि आपको मिल रहा है कम राशन तो इस नंबर पर तुरंत करें शिकायत। जी हाँ, राशन कार्ड ऐसा एक दस्तावेज है जिसके जरिए आपको सस्ते में राशन मिल जाता है, लेकिन अक्सर देखने को मिलता है कि राशन कार्ड धारकों को डीलर राशन देने में आनाकानी करते हैं। ऐसी स्थिति में आपके पास जो भी उतने में संतुष्ट करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं होता है। यदि डीलर से आप इस संबंध में कुछ पूछते हैं तो गोलमोल जवाब देकर वो आपको वापस कर देता है। यदि आप आपको डीलर कम राशन देता है तो इसकी तुरंत शिकायत कर सकते हैं। केंद्र सरकार की ओर से राज्य के हिसाब से हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया गया है। आप इन नंबर पर कॉल करके डीलर के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। bihar के लोग one eight double zero three four five six one nine four पर कॉल करके राशन कार्ड से जुड़े कोई भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, स्वच्छ bihar के तहत अब स्कूल में होगी सफाई की पढ़ाई, सिलेबस में जुड़े नए चैप्टर। जी हाँ, bihar में स्कूल में अब हाइजीन व सैनिटेशन की पढ़ाई होगी। पीने के पानी की सफाई को अब स्कूली बच्चे अपने शिक्षक से जान पाएंगे। कोविड नाइन्टीन संक्रमण को देखते हुए
एनसीईआरटी ने कक्षा तीन से बारहवीं तक की कक्षा के लिए नया चैप्टर जोड़ा है। नए सत्र से इसकी पढ़ाई शुरू की जाएगी। किसी कक्षा में कौन सा चैप्टर होगा, इसकी भी जानकारी एनसीईआरटी द्वारा दी गई है। एनसीईआरटी द्वारा छठी से बारहवीं तक की कक्षा में अलग अलग चैप्टर हाइजीन और सैनिटेशन को लेकर दिया गया है। इसके अलावा हेल्थ और फिजिकल एजुकेशन में कक्षा एक से दसवीं तक के चैप्टर में जोड़ा गया है। की सबसे पहले खबर, बिहार में फिर बदला आदेश, अब हल्की सर्दी खांसी पर भी होगी कोरोना की जांच। जी हां, पूरे राज्य में कोरोना जांच में फिर से तेजी लाई जाएगी। राज्य स्वास्थ्य मुख्यालय ने इसका निर्देश सभी जिले के सिविल सर्जन को दिया है। संक्रमण की रोकथाम और सभी संक्रमितों की पहचान के लिए जांच बढ़ाने का निर्देश दिया है। जिले में अभी कोरोना जांच चार हजार तक सिमट गई है। जिलाधिकारी ने रोज आठ हजार सैंपल की जांच कराने का निर्देश दिया था। आपको बता दें कि अब जिनको हल्की सर्दी खांसी है उनकी भी जांच की जाएगी। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय ने निर्देश दिया था कि जिनमें कोरोना के लक्षण होंगे उनकी ही जांच होगी। इसके बाद जंक्शन पर एंटीजन जांच बंद कर दी गई थी। स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय के निर्देश के बाद जिला स्वास्थ्य विभाग रोज सात हजार सैंपल की जांच का लक्ष्य बना रहा है। अगली बड़ी खबर, ट्राई का टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश, प्रीपेड मोबाइल ग्राहकों को 28 की जगह अब 30 दिनों की रिचार्ज वैलिडिटी देनी होगी। जी हाँ, टेलीकॉम अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने प्रीपेड मोबाइल ग्राहकों के हक में बड़ा फैसला किया है। ट्राई ने शुक्रवार को सभी टेलीकॉम कंपनियों को मोबाइल रिचार्ज की वैलिडिटी 28 दिन के बजाय 23 दिन देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही टेलीकॉम कंपनी अपने प्लान में अब एक स्पेशल वाउचर, एक कॉम्बो वाउचर पूरे महीने की वैलिडिटी के साथ रखना होगा। बता दें कि टेलीकॉम कंपनियों के मौजूदा प्लान में 28 दिन की वैलिडिटी होती है, जिसकी वजह से कस्टमर को एक साल में तेरह बार मंथली रिचार्ज कराना होता है। ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी की है। इस नोटिफिकेशन के अनुसार 60 दिनों के अंदर नियमों के आदेश का पालन करने को कहा गया है।